आप सभी स्टूडेंट्स में से कई सारे स्टूडेंट्स होंगे ऐसे जो यूपीएससी सिविल सर्विस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे और इन्हीं में से कई सारे स्टूडेंट्स होंगे जो पीएससी एग्ज़ाम की या पीसीएस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होंगे। पर आप सभी लोगों को यह पता होगा कि इस तैयारी के दौरान आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर देखने के लिए ज़रूर कहा जाता है। मुझे पता है कि कई सारे स्टूडेंट्स लापरवाही बरतते हैं और वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर नहीं देखते हैं, लेकिन आज आपको मैं बताना चाहूँगी कि अगर आप लोग ऐसा नहीं करते हैं, नहीं देखते हैं, तो आप कितनी बड़ी गलती करते हैं। अब मैं पहली बात बताती हूँ कि आप गलती क्या करते हो। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में आपके लिए नॉलेज के साथ साथ आपके पास मोटिवेशन पहुंचाने लायक कई सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन उसके बाद भी आपको अलग-अलग जगह पहुंचकर या यूँ कहो कि आप अलग-अलग जगह से आप अपने पढ़ाई के लिए मोटिवेशन लेते हैं। कभी ध्यान से देखिएगा कि आपके पढ़ाई के दौरान उस पढ़ाई में ही आपके लिए नॉलेज भी है और उसमें मोटिवेशन भी है। आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाती हूँ। सामने आपको जो बुक दिखाई दे रहा है वो Disha Publication का 3rd Edition का बुक है। इस बुक में UPSC, CSE, PCS, SSC, banking, railway and defence और कई अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्वेश्चंस ऐड किए गए हैं। इस बुक में सामान्य अध्ययन के 1000 से भी ज़्यादा क्वेश्चंस ऐड किए गए हैं, जो कि आपकी यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी में काफ़ी हेल्पफुल होगा। इसमें सभी टॉपिक्स चैप्टर वाइज ऐड किए गए हैं, जिसे पढ़ने में आपको आसानी होगी। इस बुक की और भी खास बात यह है कि इसमें आंसर भी दिए हुए हैं, जिसमें डिटेल में आप सारी चीज़ें पढ़ सकते हैं। और इस बुक में क्वेश्चन आपको 100% सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे। जो स्टूडेंट मॉक टेस्ट नहीं ले पाते हैं उनके लिए ये बुक काफ़ी हेल्पफुल होगी। डेली आप प्रैक्टिस कर पाएंगे, इसके साथ ही आप खुद से इसका आंसर भी चेक कर पाएंगे। इस बुक को ऑर्डर करने के लिए आपको लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यह बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में मिल जाएगी। आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम 2017 के प्रीलिम्स के क्वेश्चन पेपर उठाइएगा। अब यहाँ पर ध्यान देना है आपको कि सीसेट में जितने सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनको ध्यान से पढ़िएगा, स्पेशली पैसेज को। कई सारे पैसेज हैं, उनमें से एक पैसेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लाइफ के लिए, आपके एम के लिए, आपके गोल के लिए। आप सभी लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे एक पैसेज दिखाई दे रहा है। चलिए इस पैसेज में क्या-क्या लिखा है आपको पहले ये बताती हूँ। जैसा कि आप देख रहे होंगे लिखा हुआ है, जो व्यक्ति निरंतर इस हिचकिचाहट में रहता है कि दो चीज़ों में से किसे पहले करे, वह दोनों में से कोई भी नहीं करेगा। पता है क्यों? जो व्यक्ति संकल्प करता है लेकिन उसकी काट में किसी मित्र द्वारा दिए गए पहले सुझाव पर ही वह अपने संकल्प को बदल देता है।
जो कभी एक राय तो कभी दूसरे राय के बीच आगा पीछा करता रहता है और एक योजना से दूसरी योजना तक रुख बदलता रहता है, वह किसी भी चीज़ को कभी पूरा नहीं कर सकता। ज़्यादा से ज़्यादा वह बस ठहरा रहेगा और संभवतः सभी चीज़ों में पीछे हटता रहेगा। जो व्यक्ति पहले विवेकपूर्वक परामर्श करता है, फिर दृढ़ संकल्प करता है और कमज़ोर मनोवृत्ति को भयभीत करने वाली तुच्छ कठिनाइयों से निर्भीक बने रहकर अटल दृढ़ता से अपने उद्देश्य को पूरा करता है, केवल वही व्यक्ति किसी भी दिशा में उत्कर्ष की ओर आगे बढ़ सकता है। अब आप इसका मतलब समझे हो या नहीं, लेकिन आपको संक्षेप में बताना चाहूँगी। जब आप किसी चीज़ को पाने के लिए दृढ़ संकल्प या ठान लेते हैं तो उसके बाद जब आपके आसपास के लोग या आपके मित्र या आपके दोस्त, ये सभी लोग अपने अपने तरफ से कोई भी सजेशन देते हैं कि ये सही रहेगा, ये गलत रहेगा, या फिर कुछ लोग ये कहते हैं कि तुम्हारा जो गोल है, तुम्हारा जो एम है वो तुम्हारे हिसाब का नहीं है, तुम्हें ये छोड़कर ये करना चाहिए, तो कभी भी ऐसा नहीं करें। सबसे पहले तो आप किसी भी चीज़ को अपना एम बनाने से पहले यह सोच लें कि सच में आप उसके लिए मेहनत कर पाएंगे या नहीं। दूसरी चीज़, अगर आप में ये क्षमता है कि मेहनत कर सकते हैं, कोई भी परेशानी आए चाहे, तो फिर उसके लिए आप हमेशा अडिग रहें तब तक जब तक कि आप उसको पा नहीं लेते हैं। आपने पैसेज में पहले देखा होगा कि पूछा गया है, बोला गया है कि ऐसे इंसान या ऐसे विद्यार्थी या ऐसे एस्पिरेंट या ऐसे लोग जो अपने दृढ़ संकल्प होकर के उद्देश्य के लिए मन तो बना लिए, लेकिन जैसे ही उनको कोई राय देता है या एक या दो राय देता है, वो तुरंत अपने उद्देश्य में, अपने रास्ते में, हर चीज़ में बदलाव कर लेते हैं। और ऐसा वो एक बार नहीं बार-बार करते हैं, जिसके वजह से ना तो वो अपने एम के लिए मेहनत कर पाते हैं और ना ही वो यह सोच पाते हैं कि वो सही राह पर हैं या नहीं हैं। उनको जो जैसा बता देता है उसी हिसाब से वो अपना रास्ता बदलते रहते हैं। और ऐसे ही इंसान के लिए इस पैसेज में कहा गया है कि जो बार-बार बदलते रहता है, जो बार-बार अपने संकल्प को बदलते रहता है, अपने उद्देश्य को बदलते रहता है, वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगा, अपनी मंजिल को नहीं पा सकता है। क्योंकि हर रोज़ वो अपनी मंजिल को बदलता है, हर रोज़ अपने रास्ते को बदलता है। और ऐसा करने वाला इंसान हमेशा अपने आप को वहीं पर पाएगा जहाँ पर से वो शुरुआत करता है।